Thank you Honorable Prime Minister Sir माननिय प्रधान मंत्री जी आपका प्रेरक एवं ज्यान वर्धक उद्बोधन सदयव हमें सकारात्मक उर्जा एवं विश्वास से भर देता है आपके व्रिहद अनुभव एवं ज्यान पूर्ण मार्ड दर्शन की हम सब उच्षुक्ता से प्रदीक्षा कर रहे हैं माननिय आपके आशरवाद एवं अनुमती से हम इस कारिक्रम का शुभारम करना चाहते हैं धन्यवाद मानेवर माननिय प्रदान मंत्री जी भारत की राजथानी एपेहासिक नगरी बिल्ली के विवेकानन स्कूल की कक्षा बारवी की चात्रा खुशी जैन आपसे प्रश्न पूछना चाहते हैं खुशी कृप्या अपना प्रश्न पूछिए यह अच्छी बात है खुशी से सुरू हो रहा है और हम भी चाहते हैं कि परिशा पूरी होने तक खुशी ही खुशी रहे माननिय प्रदान मंत्री महोदे नमस्कार मेरा नाम खुशी जैन है मैं कक्षा बारवी विवेकानन स्कूल आनन्द विहार दिल्ली की छात्रा हूँ मानिवर मेरा प्रश्न है जब हम घबराहट के स्थिती में होते हैं तो परिशा के समय हम तैयारी कैसे करें धन्यवाद धन्यवाद खुशी मानिवर साहितिक परंपरा के परिपेक्ष में अत्यंत सम्रिद्ध प्रदेश चत्यसगर के बिलासपुर के कक्षा बारवी के छात्र एश्रीधर शर्मा कुछ इसी तरह की समस्या से जूज रहे हैं वह उत्सुक है प्रधान मंत्री जी के समक्ष अपनी बात रखने को श्रीधर कृपया अपना प्रश्न पूछिए नमस्कार माननिय प्रधान मंत्री महदय मैं एश्रीधर शर्मा दक्षिनपूर्म मध्यरेल में उचितर माध्य में क्विद्याले नमबर वन बिलासपूर छतीजगर के कक्षा बार्वी आर्ट्स का चात्र हूँ महदय मेरे प्रश्न कुछ इस प्रकार है मैं परिक्षा संबंधी तनाव से कैसे निप्टूं अगर मेरे अंक अच्छे नहीं आए तो क्या होगा अगर मुझे अपेक्षित अंक प्राप्त नहीं हुए तो क्या होगा और अन्ततह अगर मेरे ग्रेड अच्छे नहीं आए तो मैं अपने परिवार की निराशा से कैसे निप्टूं धन्यवाद श्रीधर फ्रॉम दे लांड वेर दे साबरमती संथ महागमा गांदी जी इस सत्यागर्भ मुवम्ममन I invite Kenny Patel a class 10 student of Varodra who earnestly seeks your guidance on similar challenges faced by her Kenny, please ask your question Greetings Prime Minister Sir My name is Kenny Patel I am from Three House High School Varodra Gujarat from class 10 My question is How to overcome the stress of completing the whole syllabus तो प्रॉपर रिविजिन तुन हैंस आर्मार्ट सें रिजल्ट और टेप प्रॉपर स्लीप इंड रेस्ट जिलिंग एग्जामिनेशन टाइम थैंक यू सर थांक यू कैनी माने निय प्रिधान मंत्री जी खुशी श्रीथर शर्मा तथा कैनी पटेल परिक्षा के तनाव से उन्हें की तरह देश भर से अनेक विद्व्यार्थियों ने एग्जाम स्ट्रेस से संबंधित प्रश्न पूछे हैं परिक्षा के तनाव से लगभक सभे विद्व्यार्थी प्रभावित होते हैं और आपके मार्दर्शन के अभिलाशी हैं माने निय प्रिधान मंत्री जी एक साथ आप लोगों ने इतना स्वाल पूछ लिए हैं कि ऐसा लग रहा है कि मुझे ही पैनिक से गुजरना पड़ेगा देखिए आपके मन में भाई क्यों होता है ये प्रश्न मेरे मन में है क्या आप पहली बार एक्जाम देने जा रहे हैं क्या आप में से कोई नहीं है जो पहली बार एक्जाम देने जा रहा है मतलब कि आपने बहुत सारी एक्जाम दे चुके हैं और अब तो आप प्रकार से एक्जाम के इस दौर से आखरी छोर की दर पहुँच चुके हैं इतना बड़ा समंदर पार करने के बाद किनारे पर दूबने का धर ये तो दिमाग में पैटता रही है तो पहली बात है कि आप मन में एक बार तै कर लेजिए कि परिच्छा जीवन का एक सहज हिस्सा है हमारी विकास यात्रा का छोटे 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 पढ़ाव है अब उस पढ़ाव से हमें गुजरना है हम गुजर चुके हैं जब इतनी बार हम एक्जाम दे चुके हैं एक्जाम देते देते एक प्रकार से हम एक्जाम प्रूफ हो गए हैं और जब ये विश्वास प्यादा हो जाता है तो ये नहीं आने वाली किसी भी एक्जाम के लिए ये अनुभव अपने आप में आपकी ताथत बन जाते हैं इसे आपके इन अनुभव को जिस प्रक्रिया से आप गुजरे हैं उसको आप कतई छोटा मत मानिए दूसरा ये आपके मन में जो पैनिक होता है क्या ये तो नहीं है कि प्रिपेडनेस में कमी है कहने कोद हम कुछ कहते होंगे लेकिन मन में रहता है मेरा आपको सुझाव है अब एक्जाम के बीच में समय तो जादा है ये नहीं इस बोज को जीना है कि जो किया है उसमें विश्वाज भरकर के आगे बढ़ना है हो सकता है एक दो चीजे छूट गई होगी एकाज चीज में थोड़ी जितनी महनत चाहिए नहीं होगी उसमें क्या है लेकिन जो हुआ है उसमें मेरा आत्म विश्वास भरपूर है तो वो बाकी चीजों में भी ओवरकम कर जाता है और इसलिए मेरा आपसे आग रहे है कि आप इस प्रेशर में मत रहिए पैनिक क्रेट हो ऐसा बातावरन को पनपने ही मत दीजिए जितनी सहज दिनचरिया आपकी रहती है उतनी ही सहज दिनचरिया में आप अपने आने वाले परिशा के समय को भी बिताईए एक्स्ट्रा कम अधिक जोड़ना तोड़ना वो आपके पूरे स्वभाव से डिस्ट्रमन्स पैड़ा करेगा वो ये करता है तो चलो मैं भी ये करूँ मेरा इद्वत ऐसा करता है इसलों उसको अच्छे मार साते हैं मैं भी वो करूँ आप वो कुश मत कीजिए जो आपने सुना है आप वही कीजिए जो इतने समय से आप करते आए हैं और उसमें आप विश्वाव भरिए मुझे पका भरोसा है आप पर कि आप बहुत सरलता से उमंग से उत्सा से एक फेस्टिबल मूड में एक्जाम दे पाएंगे और सफल होके रहेंगे कि आप बहुत से उत्सा करते हैं